जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Narpat study point में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं naval ship repair yard Port Blair में जो न्यू रिक्रूटमेंट निकली है उसके फॉर्म फिलअप के बारे में कि फॉर्म को किस प्रकार से अप्लाई करना है, फॉर्म के साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं, फॉर्म को किस पते पर सेंड करना है, सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप में कितने रुपए की डाक टिकट लगानी है, ए टू जेड जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिलती रहे। देखिए दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि ये इंडियन नेवी में naval ship repair yard civilian motor driver recruitment 2022 रहने वाली है। इसे आप ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। इसकी स्टार्टिंग डेट की बात करें तो 19 फरवरी 2022 से ये फॉर्म ऑफलाइन माध्यम से भरना स्टार्ट हो गए हैं तथा इसकी लास्ट डेट की बात करें तो 9 अप्रैल 2022 तक ये ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई किए जाएंगे। इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो 14 इसमें टोटल पोस्ट रहने वाली है। नेम ऑफ द पोस्ट की बात करें तो इसमें civilian motor driver ordinary grade की पोस्ट रहने वाली है। इसमें टोटल पोस्ट 14 रहने वाली है। इसमें अदर की 7 पोस्ट रहने वाली है, ओबीसी की 4 पोस्ट रहने वाली है, एससी की 1 पोस्ट रहने वाली है तथा एसटी की 1 पोस्ट रहने वाली है तथा ईडब्ल्यूएस की भी 1 पोस्ट रहने वाली है। इस प्रकार टोटल पोस्ट मिलाकर 14 पोस्ट रहने वाली है। तथा इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ क्लास के साथ साथ आपके पास हैवी लाइसेंस होना अनिवार्य रखा गया तथा 1 साल का वर्क एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया है हैवी लाइसेंस का। तथा इसमें एज की बात करें तो इसमें अदर कैटेगरी की 18 से 25 साल एज मांगी गई है तथा ओबीसी की 18 से 28 साल एज मांगी गई है तथा एससी एसटी की 18 से 30 साल एज मांगी गई है। तथा इसमें आपकी आयु की गणना इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है 9 अप्रैल 2022 वहाँ तक आपकी आयु की गणना की जाएगी। तथा फॉर्म के साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं उसकी हम बाद में चर्चा करेंगे, पहले हम इसका फॉर्म फिलअप कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि इसमें जो ऊपरी ऊपर जो कॉलम दिए गए हैं इनमें आपको कुछ भी मेंशन नहीं करना है, इनको सभी को खाली छोड़ देना है क्योंकि ये ऑफिस वर्क के लिए दिया गया, ऑफिस यूज ओनली के लिए दिया गया, इसलिए आपको इनको खाली छोड़ देना है। तथा इसमें थोड़ा सा नीचे की तरफ चलते हैं तो आपको लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जिसका बैकग्राउंड नीला हो वो फोटो आपको चिपका देनी है और उसे सेल्फ अटेस्टेड कर देना है, आधा फॉर्म के ऊपर तथा आधा फोटो के ऊपर साइन कर देना है। तथा नीचे पॉइंट नंबर 1 में जिस पोस्ट से आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का नाम आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। इसमें ओनली सिविलियन मोटर ड्राइवर की पोस्ट रहने वाली है तो आपको सिविलियन मोटर ड्राइवर मेंशन कर देना है। पॉइंट नंबर 2 में नेम ऑफ द कैंडिडेट में आपको अपना नाम यहाँ पे मेंशन कर देना है। पॉइंट नंबर 3 में अपने फादर का नाम यहाँ पे मेंशन कर देना है। पॉइंट नंबर 4 में जो अपनी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे मेंशन कर देनी है। पॉइंट नंबर 5 में आपकी जो एज है वो इसकी जो फॉर्म की लास्ट डेट 9 अप्रैल 2022 रखी गई है, वहाँ तक आपकी एज कितनी होती है वो काउंट करके यहाँ पे मेंशन कर देनी है कि आप कितने साल के हो जाते हैं तथा कितने मंथ के हो जाते हैं तथा कितने दिन के आप हो गए हैं। दोस्तों, आपका नाम, आपके फादर का नाम जो और अपने जो डेट ऑफ बर्थ है वो जो दसवीं की यानी कि जो मैट्रिक की जो अंक तालिका उसी के आधार पर ही आपको अपना नाम, फादर नेम तथा अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वो मेंशन करना है। दोस्तों, पूरे के पूरे फॉर्म को ओनली ब्लू बॉल पेन से ही आपको फिलअप करना है तथा कैपिटल अक्षरों में पूरे को पूरे फॉर्म को फिल करना है। पॉइंट नंबर छः में अपनी नेशनलिटी यहाँ पे आपको लिख देनी है इंडियन। पॉइंट नंबर सेवन में आपका जेंडर यहाँ पे मेंशन कर देना है कि अगर आप मेल हैं या फिर फीमेल है या फिर ट्रांसजेंडर हैं, वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है। पॉइंट नंबर आठ में रिलीजन, आप कौन से धर्म से आते हैं, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख है, ईसाई हैं, जो है वो यहाँ पे आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है। पॉइंट नंबर नौ में जो आपका परमानेंट एड्रेस है, जहाँ के आप स्थायी यानी कि मूल निवासी है, जहाँ का आपका आधार कार्ड का जो एड्रेस है वो यहाँ पे मेंशन कर देना है। पॉइंट नंबर दस में कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस, आपको यहाँ पे अपना जो एड्रेस है वो मेंशन कर देना है। जहाँ मान लो कि आप कहीं बाहर स्टडी कर रहे हैं, वहीं आप अपनी डाक मंगवाना चाहते हैं तो कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस में वो एड्रेस लिख देना तथा परमानेंट एड्रेस जहाँ के आप मूल निवासी है वो एड्रेस आपको लिखना है। अगर आपके एड्रेस दोनों सेम है तो दोनों सेम यहाँ पे लिख देना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पॉइंट नंबर ग्यारह में जो आपकी मेल आईडी है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देनी है। पॉइंट नंबर बारह में अपने जो कॉन्टैक्ट नंबर है यानी कि जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देने होंगे। पॉइंट नंबर तेरह में अपने जो आधार कार्ड नंबर है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देने होंगे। पॉइंट नंबर चौदह में अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो यस पे टिक करेंगे, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है तो आप नो पे टिक करेंगे। पॉइंट नंबर पंद्रह में अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो यस पे टिक करेंगे तथा नीचे दिए गए कॉलम आपको भरने होंगे। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है तो नो पे टिक कर देंगे तथा ये कॉलम है वो खाली छोड़ देंगे। पॉइंट नंबर सोलह में जिस कैटेगरी से आप आते हैं उस कैटेगरी पे आपको टिक कर देना होगा। मैं अदर कैटेगरी में आता हूँ तो मैंने यहाँ पे अदर कैटेगरी पे टिक कर दिया है। पॉइंट नंबर सत्रह में अगर आपको एज में छूट चाहिए तो आप यस पे टिक करेंगे, अगर आपको एज में छूट नहीं चाहिए तो आप नो पे टिक कर देंगे। अब मान लो कि अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी में हैं और आपको एज में छूट चाहिए तो आप यस पे टिक कर देंगे। अगर आप मान लो कि अठारह से पच्चीस साल के बीच में है तो आपको एज में छूट की कोई आवश्यकता नहीं है तो आप नो पे टिक कर देंगे। पॉइंट नंबर अठारह में आप नो पे टिक कर देंगे। पॉइंट नंबर उन्नीस में अपनी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसकी डिटेल हमें मेंशन कर देनी होगी। इसमें टेंथ क्लास टेंथ क्लास आपने कौन से बोर्ड से पास किया तथा किस ईयर में आपने टेंथ क्लास पास किया तथा आपके टोटल नंबर कितने बने तथा कितने में से बने, ये आपको मेंशन कर देना होगा तथा आपके टोटल परसेंटेज आपके कितने बने वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना होगा।
पॉइंट नंबर बीस में आपका जो हैवी लाइसेंस है, एच एम वी लाइसेंस है, उसकी डिटेल आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी होगी। Heavy motor vehicle driving licence की डिटेल आपको मेंशन कर देनी होगी कि आपका जो लाइसेंस है वो कब इश्यू किया गया था, लाइसेंस नंबर कितने हैं तथा इश्यूइंग अथॉरिटी किस अथॉरिटी से आपका लाइसेंस बना है उस अथॉरिटी का नाम लिख देना होगा तथा वैलिड अप टू कब तक आपका लाइसेंस वैलिड है वो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना होगा। तथा नीचे एक्सपीरियंस में आपके पास हैवी लाइसेंस का जो एक्सपीरियंस है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी होगी। दोस्तों इसमें एच एम वी लाइसेंस अनिवार्य रूप से रखा गया तथा इसमें एक्सपीरियंस भी अनिवार्य रूप से मांगा गया। अगर आपके पास हैवी लाइसेंस नहीं है तथा हैवी लाइसेंस का एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको फॉर्म भरने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसमें अनिवार्य रूप से ये डिटेल मांगी गई है। पॉइंट नंबर इक्कीस में आइडेंटिफिकेशन मार्क आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी होगी। अगर आपके कहीं शरीर पे तिल का निशान हो या फिर चोट का निशान हो, वो डिटेल यहाँ पे आपको मेंशन कर देनी होगी। नीचे डिक्लेरेशन दिया गया है, वो अच्छे से आप रीड कर लेंगे तथा डेट में जिस दिन आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं उस दिन की डेट आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी होगी तथा पैलेस में जिस स्थान से आप आते हैं उस स्थान का नाम आपको मेंशन कर देना होगा तथा तथा इसमें जो लेफ्ट हैंड का जो अंगूठे का निशान है वो मांगा गया, वो यहाँ पे आपको लगा देना होगा तथा सिग्नेचर में आपके सिग्नेचर यहाँ पे कर देने होंगे। दोस्तों इस प्रकार से आपका पूरा फॉर्म फिल हो जाता है। अब हम जान लेते हैं कि फॉर्म के साथ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अटैच करने हैं। देखिए दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि ये naval ship repair yard driver recruitment 2022 रहने वाली है। इसे आप ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। इसकी स्टार्टिंग डेट 19 फरवरी 2022 रहने वाली है तथा इसकी Last Date 9 अप्रैल 2022 रहने वाली है। इसमें टोटल पोस्ट की बात करें 14 इसमें टोटल पोस्ट रहने वाली है तथा नेम ऑफ द पोस्ट की बात करें सिविलियन मोटर ड्राइवर की इसमें पोस्ट रहने वाली है। इसमें आयु की गणना इसकी Last Date है, वहाँ तक आपकी आयु की गणना की जाएगी तथा फॉर्म के साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगाने उसकी हम बात कर लेते हैं। फॉर्म को ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई करना तथा स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से आपको फॉर्म को सेंड कर देना है। पॉइंट नंबर दो में अपनी जो टेंथ क्लास की जो सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके साथ में लगा देनी है तथा पॉइंट नंबर तीन में जो आपका हैवी लाइसेंस है, H M V driving licence है, उसकी फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके साथ में लगा देनी है तथा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी साथ में लगा देनी है। पॉइंट नंबर चार में दो एक्स्ट्रा पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जिनका ब्लू बैकग्राउंड होना चाहिए तथा पीछे की साइड में आपको सेल्फ अटेस्टेड कर देना होगा और वो साथ में आपको लगा देनी होगी। पॉइंट नंबर पाँच में अगर आप S C, S T, O B C तथा ई डब्ल्यू एस से आते हैं तो सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी साथ में लगा देनी होगी, वो भी सेल्फ अटेस्टेड करके। पॉइंट नंबर छः में एक सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप लेना होगा, उसके ऊपर पैंतालीस रुपये की डाक टिकट लगा के आपको साथ में भेज देना होगा।
अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो उसके सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके साथ में लगा देनी होगी तथा एक बड़ा एनवलप जो कि बाहर वाला एनवलप है, लिफाफा है, वो लेना है और उसके ऊपर ही ऊपर application for the post of जिस पोस्ट से फॉर्म को फिल करें उस पोस्ट का नाम एंड कैटेगरी जिस कैटेगरी से आप आते हैं उस कैटेगरी का नाम आपको मेंशन कर देना होगा तथा डाक को भेजने का पता to the commodore superintendent for O I slash C recruitment cell naval ship repair yard P B R post box number सात सौ पाँच Haddo Port Blair seven double four one zero two South Andaman Andaman and Nicobar Islands. इस पते पर आपको फॉर्म को स्पीड पोस्ट तथा रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से सेंड कर देना होगा। दोस्तों, आपको इस प्रकार का सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप लेना है, उसके ऊपर पैंतालीस रुपये की डाक टिकट लगाकर आपको साथ में भेज देना है। दोस्तों, इसके ऊपर आपको अपना फुल एड्रेस लिख देना है, अपना फादर नेम, अपना नाम, father name, village, post, tehsil, district, pin code, state तथा मोबाइल नंबर सहित आपको अपना फुल एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर देना। मोबाइल नंबर दोस्तों आप ज़रूर लिखना, क्योंकि जब आपका एडमिट कार्ड आएगा तो पोस्टमैन के द्वारा तुरंत कॉल कर दिया जाएगा कि आपका एडमिट कार्ड आया हुआ है, तो आपका जो एडमिट कार्ड लेने में आपको आसानी हो जाएगी। दोस्तों, आपको इस प्रकार का एक बड़ा एनवलप लेना, उसके ऊपर ही ऊपर application for the post of जिस पोस्ट से आप फॉर्म को फिल करें उस पोस्ट का नाम तथा कैटेगरी जिस कैटेगरी से आप आते हैं उस कैटेगरी का नाम आपको मेंशन कर देना है तथा डाक को भेजने का पता to the commodore superintendent for O I slash C recruitment cell naval ship repair yard P B R post box number सात सौ पाँच Haddo Port Blair seven double four one zero two South Andaman Andaman Nicobar Island. इस पते पर आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से फॉर्म को सेंड कर देना होता है। लेफ्ट साइड में फॉर्म में अपना फुल एड्रेस यहाँ पे मेंशन कर देना होगा तथा इस फॉर्म को दोस्तों स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से आपको सेंड कर देना होगा। दोस्तों, मैंने फॉर्म फिलअप से संबंधित पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड करवा दी। अगर आपको फॉर्म फिलअप से संबंधित कोई भी जानकारी लेनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है दोनों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अटैच कर दूँ, वहाँ से आप डाउनलोड करके फॉर्म को आसानी से फिल कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।